Very good evening friends, welcome to ThinkPill. मैं हूं dr rupal और आज doctor Rupal free live clinic पर आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस live clinic में हम आपके मेडिकल और स्वास्थ्य संबंधी सवालों के जवाब जानेंगे। इस live clinic पे जो भी सवाल जवाब होंगे वो किसी भी तरह से आपके मेडिकल प्रैक्टिशनर या फैमिली डॉक्टर को रिप्लेस करने की कोशिश नहीं है। इस live clinic पर जो भी इंफॉर्मेशन दिया जाएगा वो सिर्फ आपके नॉलेज और हेल्थ अवेयरनेस के लिए है, ये किसी भी तरह का डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप नहीं है। तो चलिए आज के live clinic की शुरुआत करते हैं। आज का हमारा live clinic है नंबर 126। इसके पहले वाले कोई भी पुराने लाइव क्लिनिक्स अगर आपको देखने हैं तो उनका एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट बनाया है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। उस लिंक को क्लिक करके आप पुराने कोई भी live क्लिनिक्स देख सकते हो। ये live clinic हर रोज आधे घंटे का होता है, 9 से 9:30 बजे का होता है, जिसमें मैं 10 से 12 क्वेश्चंस ले पाती हूँ। समय की कमी की वजह से अगर आपका क्वेश्चन का चांस नहीं आता तो आप कल फिर आकर आपका क्वेश्चन जल्दी पोस्ट कर सकते हो। 7 बजे live clinic का पोस्टर लाइव हो जाता है, उसके बाद live CHAT में आकर आप पहले ही क्वेश्चन आपके पोस्ट करके रख सकते हो। जैसे ही 9 बजे live clinic स्टार्ट होता है, सीरियल ऑर्डर में first come first serve basis पे जो भी क्वेश्चंस मुझे दिखते हैं उनका मैं फटाफट आंसर देना स्टार्ट कर देती हूँ। अगर अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाए live clinic स्टार्ट हो गया है। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संजय गुप्ता ने क्वेश्चन पूछा है सात बजकर दस मिनट पे। Hello ma'am, I am sixteen year old girl. Ma'am मेरे पैर के तलवे फटते हैं, खुजली भी होती है, आ, चमड़ी उझरती है, हर सीजन में होता है। Okay, really sad to hear about that. Cracked heels या पैर के तलवों की चमड़ी एकदम सफ़ेद सफ़ेद होकर निकलने लगती है और बहुत ऐसी मोटी मोटी चमड़ी निकलती है, ऐसे बहुत लोगों को होता है, स्पेशली इसे रेनी सीजन में या फिर विंटर में बहुत ज़्यादा होता है। तो देखिए संजय जी, अगर आपको इस तरह का प्रॉब्लम हो रहा है तो आ, सबसे पहले तो ऑब्वियसली ये इसका मेन रीज़न ये है कि स्किन आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई है और अगर आप बहुत लंबे समय तक खड़े रहते हो या स्टैंडिंग जॉब अगर आपका कुछ है या इस तरह का कोई आप काम करते हो तो उसकी वजह से भी ऐसा हो सकता है। अब ये तो हुई प्रैक्टिकल बातें। जनरली कुछ ऐसे मेडिकल कंडीशंस है जिसकी वजह से ऐसा हो सकता है। तो नंबर वन मेडिकल कंडीशन जिसकी वजह से ऐसा होता है वो है विटामिन बी की डेफिशिएंसी, साथ ही हाइपोथायरॉयडिज्म में ऐसा होता है, फंगल इन्फेक्शन में होता है, एटोपिक डर्मेटाइटिस में भी ऐसा देखा जाता है। इसके साथ साथ कई बार सोरियासिस में भी इस तरह का कंडीशन देखा जाता है। तो आपको अगर इचिंग है तो I am assuming कि आपको कुछ फंगल इन्फेक्शन हुआ है। तो अब इसके इलाज के बारे में बात करते हैं। जनरली कुछ ऐसे स्पेसिफिक प्रिस्क्रिप्शन क्रीम्स आते हैं जिसके अंदर यूरिया है, अल्फा हाइड्रोक्सी एसिड होता है, सैलिसाइलिक एसिड होता है और uh, साथ ही सैकराइड आइसोमरेट नाम का एक केमिकल कंपाउंड होता है uh, वो क्रीम में, जिससे क्रैक्ड हील्स या फिर इस तरह से चमड़ी अगर निकलती है तो उसमें काफ़ी फ़ायदा होता है। मैं आपको एक उपचार बताऊंगी। देखिए, एक आप कर सकते हो स्लाइटली ल्यूक वार्म वाटर जो होता है, हल्का गुनगुना पानी, उसमें आप करीब 10 से 15 मिनट तक के लिए अपने पैरों को सोक करके रखिए। थोड़ा सा आप उसमें एक ढक्कन हाइड्रोजन पेरोक्साइड डालिए। उसके बाद जब आपकी जो मोटी मोटी जो ड्राई स्किन है, चमड़ी जो सॉफ्ट हो गई होती है, उसको हल्के से आप उसको एक्सफोलिएट कीजिए, रगड़ के उसको निकालिए। उसके बाद बहुत ही means thick layer of petroleum jelly या वैसलीन की जो जेली आती है, उसका एक मोटा सा लेयर उसके ऊपर लगा लगाइए, अच्छी तरह से उसको मसाज कीजिए और पैरों में सॉक्स डालकर आ, सो जाइए। ये आपको जो करना है ये आपको सोने से पहले करना है, हफ्ते में दो से तीन बार आपको ये करना है। तो इससे धीरे धीरे आपको काफ़ी हद तक फ़ायदा हो जाएगा। जैसे मैंने कुछ आपको मेडिकल कॉजेज़ कहे, इस तरह के कोई मेडिकल कॉजेज़ है तो उसके लिए फिर आपका एक बार ब्लड टेस्ट कराना पड़ेगा। आपका एक बार सेरम बी ट्वेल्व चेक कर लीजिए, साथ ही आपके थायराइड के जो हार्मोन्स है उसको भी एक बार चेकअप करा लीजिए और एक सीबीसी कर लीजिए। क्या आपको कुछ सोरियासिस का या ऐसा कोई प्रॉब्लम है या कोई फंगल इन्फेक्शन है, तो इसके बारे में थोड़ा सा ट्रीटमेंट, इसके बारे में थोड़ा सा डायग्नोसिस करना पड़ेगा और उसके हिसाब से एंटी फंगल है इन्फेक्शन है तो anti fungal infection, anti fungal medicine लेने पड़ेंगे, सोरियासिस का ट्रीटमेंट करना पड़ेगा। उस हिसाब से मेडिकल कंडीशन के हिसाब से आपका ट्रीटमेंट किया जाएगा। एक बहुत ही इंटरेस्टिंग घरेलू नुस्खा है जो आप आज से ही स्टार्ट कर सकते हो। आपको पता है लिस्ट्रीन माउथ वॉश आता है, बहुत सारी एड्स में आपने देखा होगा जो ब्रश करने के बाद माउथ वॉश करते हैं, लिस्ट्रीन माउथ वॉश करके आता है, ओरिजिनल वाला, येलो कलर का लिक्विड आता है, बहुत ही स्ट्रांग होता है, बहुत ही तीखा होता है। तो आपको क्या करना है कि लिस्ट्रीन माउथ वॉश आपको एक तो एक टब में हल्का गुनगुना पानी लेना है, उसमें अराउंड पचास से sixty, fifty to seventy M L Listerine का, मतलब तीन से चार उसके जो ढक्कन होते हैं वो आपको वो पानी में डालने हैं। इसके साथ साथ आपको दो ढक्कन एप्पल साइडर विनेगर या फिर नॉर्मल विनेगर को भी आप वो पानी में डाल सकते हो। दो ढक्कन विनेगर और चार ढक्कन लिस्ट्रीन के, उसी उस प्रपोर्शन में आपको वो टब ऑफ वार्म वाटर में आपको वो मिक्स करना है। अपने पैरों को अच्छी तरह से वहाँ पे आ, उसमें सोक करना है और उसके बाद अपने पैरों की चमड़ी को एक्सफोलिएट कीजिए और फिर पेट्रोलियम जेली लगाइए, सॉक्स पहनिए और सो जाइए। अब ये लिस्ट्रीन जो माउथ वॉश होता है इसके अंदर बहुत ही अच्छा अल्कोहल होता है, अच्छे मात्रा में अल्कोहल होता है, साथ ही सैलिसाइलिक एसिड वगैरह होता है। तो ये आपकी स्किन है उसको अच्छा मॉइस्चराइज करता है, स्किन को क्लीन करता है और जो डेड स्किन है उसको निकाल देता है। तो ये आपको काफ़ी हेल्प करेगा। लेकिन इसको अगर अभी ये जो मैंने लिस्ट्रीन माउथ वॉश का जो आपको रेमेडी बताया, इसको अगर आप हर रोज़ भी करोगे तो भी कोई इश्यूज नहीं है, ये कम्प्लीटली सेफ है। तो इसको आप स्टार्ट कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन।
अवजीत चंद्रा सब टेस्ट किया, नॉर्मल है, थोड़ा लिवर एंजाइम इन, अवजीत ने क्वेश्चन पूछा है सेवन टेन पी एम को, अ, थोड़ा लिवर एंजाइम इंक्रीज हुआ है doctor, vitamin E and vitamin C add किया है। अ, अगर आपका लिवर एंजाइम्स इंक्रीज है तो यस, आप विटामिन सी और विटामिन ई दोनों ले सकते हो। एक्चुअली विटामिन ई जो होता है ये, अ, अगर किसी का लिवर एंजाइम्स बढ़ा हुआ है या किसी को फैटी लिवर होता है तो उसमें हम लोग जनरली विटामिन ई के सप्लीमेंट्स प्रिस्क्राइब करते हैं, which is a bit, which is quite helpful in, uh, reducing the fatty liver. Okay, Rakesh Kachwa ने क्वेश्चन पूछा है सात बजकर ग्यारह मिनट को, अ, मैम मैंने सुना है कि यदि रात में एक स्पून हनी खाते हैं तो बॉडी का एक्स्ट्रा फैट लो होता है, is it right? And I want to know my extra fat, I want to low my extra fat of thigh, hip and breast, please advise. My age is sixteen years, female and weight is forty five. अगर आपका वेट फोर्टी फाइव है तो आपको वजन कम करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपका प्रॉपर है वेट। अ, आप पूछ रहे हो कि सोने से पहले हनी लेते हैं तो क्या उससे वेट लॉस होता है? देखिए, हनी रात को सोने से पहले लेने से वेट लॉस, अ, में तो कुछ फ़ायदा नहीं होता। अक्सर क्या होता है कि किसी को, अ, शुगर फ्लक्चुएशंस की वजह से, अ, प्रॉब्लम होता है, या रात को देर रात को ऐसे उठ जाते हैं या जाग आ जाती है, या, अ, you know कभी-कभी कुछ ऐसे लोग होते हैं जो रात को अचानक से उनको भूख लगती है, रात को उठते हैं और फ्रिज में देखते हैं कि कुछ खाना है या नहीं। तो ऐसे लोगों के लिए अगर वो रात को सोने से पहले दो चम्मच हनी अगर ले लेते हैं तो उनका जो सात से आठ घंटे की जो नींद होती है उसमें उनका शुगर स्टेबल रहता है, इसलिए उनको भूख नहीं लगती। अ, एक बहुत ही अच्छा, अ, यूज़ है हनी का, अ, जो कि साइंटिफिकली प्रूवन है, और वो ये है कि हनी को अगर आप रात को सोने से पहले दो चम्मच हनी को अगर आप रात को सोने से पहले लेते हो तो उससे नींद बहुत अच्छी आती है। वो इसलिए क्योंकि हनी जो होता है ये आपके बॉडी में सेरोटोनिन हार्मोन जो होता है उसका प्रोडक्शन बढ़ा देता है, और सेरोटोनिन जब मेटाबोलाइज होता है तो वो मेलाटोनिन में कन्वर्ट होता है। अब ये सेरोटोनिन तो बेसिकली, अ, गुड फीलिंग हार्मोन है, अ, जिससे मूड अच्छा हो जाता है, एंड मेलाटोनिन जो है इससे नींद आती है। ये एक ऐसा हार्मोन है जिससे हम लोग को बहुत सारी नींद आती है। तो इसलिए ये प्रूव किया गया है कि अगर आप रात को सोने से पहले दो चम्मच हनी लेते हो तो उससे नींद अच्छी आ जाती है, तो आपको नींद बहुत अच्छी आ जाएगी। लेकिन ये जो मैंने आपको बताया ये डायबिटिक्स ने नहीं करना चाहिए, डायबिटीज़ के पेशेंट्स के लिए हनी अलाउड नहीं है। ओके, अ, अकी फैन ने क्वेश्चन पूछा है सेवन ट्वेल्व पी एम को, अ, हेलो मैम, पूरे बॉडी में हेयर कैसे ग्रो करें for men hairy body, chest, arms, legs etcetera, like AKSHAY KUMAR. Okay, AKSHAY KUMAR के जैसे अगर आपको बाल चाहिए तो आप एक बार आपका ब्लड टेस्ट कर लीजिए। जनरली अगर टेस्टोस्टेरोन का हार्मोन अगर बहुत कम हो जाता है या टेस्टोस्टेरोन के हार्मोन में कोई गड़बड़ी आ जाती है तब बॉडी पे बाल उगते नहीं है। कई बार थायराइड के पेशेंट्स में भी ऐसा देखा जाता है, तो थायराइड का भी आपका एक बार चेकअप कर लीजिए और साथ ही आपका सेरम कॉर्टिसोल लेवल एक बार चेक कर लीजिए। कभी अगर बॉडी में कॉर्टिसोल हार्मोन्स अगर ज़्यादा बढ़ जाता है तो उसकी वजह से सभी हार्मोन्स बॉडी के डिस्टर्ब हो जाते हैं, जिसकी वजह से ऐसा होता है कि बॉडी पे, अ, you know, a, male type, a, male pattern जो हेयर होते हैं बॉडी पे वो बढ़ते नहीं है। तो ये एक बार आपका ब्लड चेकअप करा लीजिए और जिस तरह से डेफिशिएंसी कुछ होगा तो वो हिसाब से आप मेडिसिन स्टार्ट कर दीजिए। करंटली आप टेस्टोस्टेरोन बूस्ट करने वाले जो फूड प्रोडक्ट्स है जिस पर ऑलरेडी वीडियो मैंने मेरे चैनल पे पोस्ट किया है तो वो आप कर सकते हो। टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करने के लिए आप थोड़े बहुत नुस्खे ट्राई कर सकते हो। नेचुरल इंग्रेडिएंट्स में तो, अ, अदरक होता है, पोमोग्रेनेट है, ओमेगा थ्री फैटी एसिड है, विटामिन डी के सप्लीमेंट्स भी अच्छे होते हैं, अ, टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करने के लिए। अनियंस अच्छे होते हैं, प्याज ये भी अच्छा होता है। तो ये सब चीज़ें आप लीजिए जिससे आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन का लेवल बूस्ट हो जाए। और अगर आपकी बॉडी में टेस्टोस्टेरोन का लेवल नॉर्मल हो जाएगा तो आपको पूरे बॉडी में बाल आ जाएँगे। ओके, अ, मिसबा अब्बास ने क्वेश्चन पूछा है 7:15 पीएम को, हाय मैम, टैबलेट, अ, शी ली थी एक दम डाइट पे और एक दिन शुगर थिंग ज़्यादा ली तो हेडेक हो गया, क्या इसकी वजह से, क्या ये प्रेगनेंसी की? आ, मिसबा जी आपका क्वेश्चन मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आया। आ, शाताज आलम ने क्वेश्चन पूछा है 7:15 पीएम को, पेचिस का मेडिसिन और गुड हेल्थ के लिए आउटसाइड से एक्सरसाइज या क्या किया जाए ताकि गुड हेल्थ बनी रहे। शाताज आलम जी अगर आप पेचिस के बारे में पूछ रहे हो तो पेचिस यानी कि लूज मोशंस, अगर डिसेंट्री होती है और लूज मोशंस होते हैं तो उसके लिए बाहर का खाना बंद कर देना चाहिए, वो सबसे बेस्ट इलाज है। अ, पानी जो आप लेते हो उसको अच्छी तरह से उबाल के, अ, आ, आपको पीना है। जो भी फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स आप घर पे इस्तेमाल करते हो अच्छी तरह से वॉश कीजिए। खाना खाने से पहले अपने हाथों को वॉश कर दीजिए तो आपको डिसेंट्री नहीं होगी। Okay, dysentery actually physiological reason की वजह से भी होता है और, अ, पैथोलॉजिकल रीज़न की वजह से भी होता है। कई बार, अ, किसी को इरिटेबल बाउल सिंड्रोम होता है या डाइजेशन वीक होता है तो नॉर्मल खाने से भी उनको लू-, लूज मोशन या डिसेंट्री हो जाती है। अ, और जो मैंने आपको कहा हाथ धोने का और जो क्लीनलीनेस मेंटेन करने का, तो वो अगर, अ, अ, उसको हम लोग इन्फेक्टिव डिसेंट्री कहते हैं, तो कोई तरह का स्टमक इन्फेक्शन हो जाता है तो उसमें ये देखा जाता है। अ, शाताज आलम ने क्वेश्चन पूछा था 7:15 पीएम को। ओके, 7:16 पीएम को श्याम नेशन ने क्वेश्चन पूछा है, मैम, अ, वेट ज़्यादा भी ना हो तब भी हो जाता है मेनोपॉज, पीसीओडी एंड मेनोरेजिया, क्या ये सब उसकी इलामत है। ओके श्याम नेशन जी, अ, अगर आपका वेट कम होता है तो मोस्ट ऑफ द केसेस में अगर वेट ज़्यादा होता है तो पीसीओडी होता है, लेकिन आ, आ, कुछ केसेस में अगर सिवियर कोई बीमारी होती है या एक्चुअल में कोई आ, किसी तरह की ओवरीज में गांठ हो जाती है तो उसकी वजह से उनको पीसीओडी हो सकता है। आ, और कम एज में अगर कुछ हार्मोन्स सीवियरली डिस्टर्ब्ड हो जाते हैं, स्पेशली ये किसी तरह के कोई ट्यूमर्स होते हैं या न्यूरो एंडोक्राइन ट्यूमर्स वगैरह होते हैं, तो ऐसे में देखा जाता है, बहुत ही रेयर केस फिनोमिना है, लेकिन ये बहुत ही सीरियस कंडीशन है। तो कम एज में मेनोपॉज तो नहीं होता। मेनोपॉज जैसे मैंने आपको कल भी बताया था 40 और 46 के एज में होता है। यस, अगर कोई गड़बड़ी हो जाती है या अगर यूट्रस में कोई ट्यूमर आ जाता है, ओवरी में कोई ट्यूमर आ जाता है और अगर यूट्रस या ओवरी निकालने पड़ते हैं किसी भी ट्यूमर की वजह से, कैंसर की वजह से, तो एक मेडिकली इंड्यूस्ड मेनोपॉज हो सकता है कम एज में। ओके, बाकी वैसे तो नहीं होता है। ऑलराइट, और यस, कम आ, कम वेट में या नॉर्मल वेट में भी पीसीओडी हो सकता है। आ, राजेश रंजन ने क्वेश्चन पूछा है 7:16 पीएम को, vitamin K two is an essential as is as essential as calcium and D three but seems nearly impossible to get naturally in India, explain something from Bihar. Rajesh Ranjan ji, uh, बहुत अच्छा आपने क्वेश्चन पूछा है। अभी रिसेंटली के के वन और के टू ये दोनों विटामिन्स बहुत ही फैशन में आए हैं। जनरली वेस्टर्न हेल्थ मीडिया ने बहुत इसको फेमस किया है। Vitamin K1 और के टू ये दोनों अलग तरह के विटामिन्स है, but they belong to the same family. Basically vitamin K1 is called as phylloquinone and uh, vitamin K2 is called as mina, uh, menaquinone. Uh, अब विटामिन के वन जो होता है ये जनरली ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जैसे कि केल या बहुत ही डार्क ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जो होते हैं उसमें नेचुरली अवेलेबल होता है। और जो के टू होता है ये जनरली फर्मेंटेड फूड्स में मिलता है जैसे कि चीज़ वगैरह। It is also found in fatty fish जैसे कि बांगड़ा, मैकरल, सैलमन, ये तरह इस तरह की जो फिशेस होती है उसके अंदर भी के टू विटामिन बहुत अच्छा होता है, uh, अच्छी मात्रा में मिलता है। So these are the natural resources which I have told you from where you can get K one and K two vitamin. All right, तो अब इसका जो यूज़ है वो इसलिए है कि ये सबसे पहले तो हार्ट को प्रोटेक्शन देता है, सेकेंडली ये बोन मेटाबॉलिज्म में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। और यस, आपने सही कहा, कैल्शियम और विटामिन डी थ्री के एब्जॉर्प्शन में ये विटामिन के बहुत ही हेल्पफुल होता है, ऑस्टियोपोरोसिस को हेल्प करता है, ऑस्टियोपोरोसिस को प्रिवेंट करता है। Along with this vitamin K एक बहुत ही अच्छा एंटीऑक्सीडेंट है, इसीलिए किसी भी तरह का एज रिवर्सल अगर करना हो या एज रिलेटेड या फिर फ्री रेडिकल्स रिलेटेड जो भी स्किन डैमेज या ऑर्गन डैमेज होता है तो उसको वो रिवर्स कर देता है। And last but not the least, Japan जापान में विटामिन के के सप्लीमेंट्स कैंसर रिवर्सल के लिए भी इसको यूज़ कर रहे हैं। तो यस, बहुत ही अच्छा है और बहुत ही प्रॉमिसिंग सप्लीमेंट है। एंड uh, इसके बारे में डिटेल में मैं ज़रूर वीडियो बनाऊंगी। अगर विटामिन के के बारे में और भी आपको कुछ क्वेश्चंस है तो always you are most welcome to come in the live clinic and ask me. इसका जो रिकमेंडेड डेली अलाउंस जो है वो भी मैं आपको एक बार बता देती हूँ। विटामिन के का अप्रॉक्सीमेटली जो रिकमेंडेड डेली अलाउंस है वो एक सौ बीस से लेके नब्बे नाइन्टी माइक्रोग्राम्स पर डे का रिकमेंडेड डोज है, 120 milli micrograms to 90 micrograms per day. Okay, तो ये ले सकते हैं, कंप्लीटली सेफ है। And basically this is a fat soluble vitamin, जैसे कि विटामिन ई कैसा है फैट सॉल्युबल विटामिन, वैसा ही विटामिन के है। It is not like vitamin B complex. Vitamin B complex water soluble है, इसलिए विटामिन बी कॉम्प्लेक्स आप थोड़ा सा ज़्यादा डोज भी ले लेते हो तो कोई नुकसान नहीं करता। विटामिन के को आपको रिकमेंडेड जो डोज है वो ही लेना है, उसका ओवरडोज नहीं करना है। ओवरडोज करने से आपको और भी ज़्यादा साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। Alright, next question, let me see. Shahik ने क्वेश्चन पूछा है 7:25 पीएम को, uh, कौन सा फेस वॉश और कौन सा मॉइस्चराइजर यूज़ करना चाहिए, कौन सी टाइप की स्किन के लिए, क्वेश्चन को थोड़ा इलेबोरेट कीजिए। यासिर अराफात ने क्वेश्चन पूछा है 7:26 पीएम को, ma'am how to give antibiotic dose to children. Yasir ji, अगर बच्चों को एंटीबायोटिक डोज देना होता है तो एंटीबायोटिक का एक डोज कैलकुलेशन होता है, मिलीग्राम्स पर केजी किलो वेट के हिसाब से डोज कैलकुलेट किया जाता है। ओके, जैसे कि जनरली अगर एमॉक्सिसिलिन वगैरह होता है तो 50 milligrams per body weight, per kilo of body weight उस हिसाब से कैलकुलेट किया जाता है और उसको डिवाइडेड डोजेस में पेशेंट को दवाई दी जाती है। आ, पिया ने क्वेश्चन पूछा है 7:28 पीएम को, hi doc, as prescribed by you Shelcal tab for black, for back white patches. Okay, आपको पीठ पे सफ़ेद दाग थे, white patches are going, giving me very good result in just 45 days and I am using this tablet till the time my patches go away. Thank you very much doctor. Harmful तो नहीं होगा ना if I use it further? Thank you very much Piya for your feedback. अच्छा लगा कि मैंने आपको मेडिसिन बताई और आपको फ़ायदा हो रहा है, सफ़ेद आपके जो पीठ पे सफ़ेद पैचेस है वो कम हो रहे हैं, ठीक हो रहे हैं। I am very happy to hear that. Yes, आप शेलकैल 500 को ले सकते हो, आप टिल uh, वो सफ़ेद पैचेस नहीं जाते तब तक आप कंटिन्यू कीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और कोई परेशानी नहीं आएगी। uh, अमनदीप ने क्वेश्चन पूछा है 7:29 पीएम को, hi ma'am, how are you, my age is uh, 32, having pain in lower abdomen and when I eat roti then discomfort occur. In my ultrasound, ultrasound report I have grade 1 fatty liver and uterine fibroid. Please help me ma'am. Okay Amandeep ji, देखिए अगर आपको लोअर एब्डोमेन में पेन हो रहा है, यस, वो यूट्राइन, यूट्राइन फाइब्रॉइड की वजह से लोअर एब्डोमेन में पेन जो होता है, यूट्राइन फाइब्रॉइड की वजह से कभी भी लोअर एब्डोमेन में या पेट में दर्द नहीं होता। फाइब्रॉइड में, फाइब्रॉइड में सिर्फ एबनॉर्मल ब्लीडिंग होता है, दर्द बिल्कुल भी नहीं होता। अब फैटी लिवर की बात करते हैं। अगर आपका ग्रेड वन, ग्रेड टू, ग्रेड थ्री या ग्रेड फोर कोई भी तरह का फैटी लिवर होता है तो जब भी आप बहुत ही ज़्यादा ऑयली, डीप फ्राइड या बहुत ही हाई फैट कंटेंट वाली चीज़ें आप खाते हो तो यस, आपको लिवर के एरिया में, यानी कि राइट साइड, आपके पेट के राइट साइड पे, लोअर राइट साइड या फिर अपर राइट साइड पे आपको दर्द लगता है या फिर थोड़ा सा भारी भरकम होता है। कुछ केसेस में नौशिया, वॉमिटिंग जैसा फील होता है या हल्का सा you know पेट में जैसा क्रैम्प जैसा आता है। तो अगर आपको लोअर एब्डोमेन में पेन हो रहा है, खाने के बाद आपको आ, ऐसा हो रहा है, तो ये आपका कोई इंटेस्टाइनल प्रॉब्लम हो सकता है, आपको इंडाइजेशन हुआ है या फिर आपको कोई you know constipation की वजह से भी इस तरह का पेन हो सकता है। या फिर अनदर ऑप्शन इज़ आपको अनदर डिफरेंशियल डायग्नोसिस इज़ आपको यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी हो सकता है। जनरली लेडीज़ में जो लोअर एब्डोमेन में पेन होता है, जैसे क्रैम्प जैसा आता है या पेन वगैरह होता है, वो मोस्टली यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन या किसी भी तरह का यूरिन का इन्फेक्शन होता है, उसमें इस तरह का पेन होता है। ओके, तो अगर आपको ये जानना है कि पेन क्यों हो रहा है तो एक बार आपके पेट का सोनोग्राफी करा लीजिए, साथ ही आपका एक यूरिन रूटीन का जो टेस्ट आता है वो भी कर लीजिए। यूरिन रूटीन एक बहुत ही सिंपल टेस्ट है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट टेस्ट है। उसके अंदर एग्जैक्टली पता चल जाता है कि आपको किस तरह का इन्फेक्शन है, क्या आपको बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या फिर आपका यूरिन है वो एसिडिक है या अल्कलाइन है, या आपका यूरिन का जो पीएच लेवल है वो चेंज हुआ है या नहीं, आपके यूरिन के अंदर किसी तरह के आ, कास्ट या कोई पथरी वगैरह है वो भी हम लोग यूरिन रिपोर्ट से फाइंड आउट कर सकते हैं। और यूरिन रिपोर्ट में फंगल इन्फेक्शन भी पता लगाया जा सकता है। तो सिंपल एक यूरिन रूटीन का टेस्ट आपको करना है। रिपोर्ट्स आप मेरे साथ शेयर कर दीजिए। अगर आपको मेरे साथ डायरेक्टली कंसल्ट करना है, आप मुझे call me for mobile app से डायरेक्टली कॉल करके बात कर सकते हो। Call me for mobile app एक free of cost mobile app है जिसको आपको गूगल और एप्पल ऐप स्टोर से डाउनलोड करना है और उसको इंस्टॉल करना है। ऐप को ओपन करते ही उसमें सर्च करना है dr rupal rana arya और मेरा आईडी मिल जाएगा। वहाँ से आप मुझे डायरेक्टली मेरे फ़ोन पे कॉल कर सकते हो। अगर आपको आपके रिपोर्ट्स मेरे साथ शेयर करने हैं तो आप मुझे प्रैक्टो या फिर लाइब्रेरी के थ्रू आपके रिपोर्ट्स मेरे साथ शेयर कर सकते हो। आज के live clinic को हुए हैं 21 मिनट्स, 21 मिनट्स में कवर किए हैं 12 क्वेश्चंस। फ्रेंड्स, अगर आपको अच्छा लगता है ये फ्री live clinic में शामिल होके और अगर आपको अच्छा अच्छा इन्फॉर्मेशन और नया इन्फॉर्मेशन मिल रहा है तो इसको लाइक्स देते जाइए। लाइक्स देना कम्प्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है।
Amandeep, all right, Amandeep, I have already answered your question. Sharda Jaiswal, 7:30 PM. Hello ma'am, my age is 22 ma'am, face wash tan, face tan हो गया है मेरा अभी कुछ महीनों से, ज़्यादा से uh, कोई फेस वॉश सजेस्ट करिए जो सेफ हो और मैं रेगुलर यूज़ कर सकती हूँ। शारदा जायसवाल जी, आप कोई भी आपकी स्किन के अनुसार फेस वॉश यूज़ कर सकते हो। पियर्स का फेस वॉश अवेलेबल है, न्यूट्रोजेना का है, सीटाफिल फेस वॉश है। आपकी स्किन के टाइप के हिसाब से आप फेस वॉश यूज़ कीजिए। अगर आपका फेस टैन हो गया है तो कोई भी फेस वॉश से आपका टैन जाने वाला नहीं है। फेस वॉश सिर्फ आपके फेस को साफ रखने के लिए होता है, आपके स्किन का कलर चेंज नहीं होने वाला है। अगर आपके फेस पे बहुत ज़्यादा टैन हो गया है तो वो धीरे धीरे जैसे सिक्स टू एट वीक्स में वो ऑटोमेटिकली हल्का हो जाएगा और आपका नॉर्मल स्किन टोन वापस आ जाएगा। तब तक आप स्किन पर सनस्क्रीन लगाए रखिए, सनस्क्रीन को यूज़ कीजिए। दिन में दो बार आप उस सनस्क्रीन फेस पे लगाइए। सनस्क्रीन पे स, जो यूज़ करोगे उसका S P F factor thirty five and above होना चाहिए। ओके, आप दिन भर घर पे भी रहते हो तो भी दिन में दो बार आपको सनस्क्रीन यूज़ करना है। अगर बहुत ज़्यादा टैन हो गया है और आपकी स्किन ओवर सेंसिटिव नहीं है, नॉर्मल स्किन है, तो आप हफ्ते में एक बार फेस को ब्लीच भी कर सकते हो, उससे भी एक्सेसिव जो फेस टैन हो गया है वो भी हल्का हो जाता है। ओके, गौरव कुमार ने क्वेश्चन पूछा है 7:37 पीएम को, मैम मैं ट्राजोडोन 50 एम जी, डोसिलोपिन 25 एम जी, पैरोक्सिटिन 12.5 एम जी दवा खा रहा हूँ, मुझे रोज़ रात को सपने आते हैं, क्या ये एक अनसाउंड स्लीप की निशानी है? आ, गौरव कुमार जी देखिए, आप इतनी सारी दवाइयाँ ले रहे हो, ऑब्वियसली ये सब साइकेट्रिक मेडिसिन है। अगर आपको ठीक से नींद नहीं आती तो फिर आपकी जो मेडिसिन है उसको फिर से एक बार इवेल्युएट करना होगा। आप ये मेडिसिन आपको कौन से कंडीशन के लिए दी है, क्या ये आपको डिप्रेशन के लिए दी है या ये एंग्जाइटी के लिए दी है या किस चीज़ के लिए दी है। अगर आपको आप कह रहे हो कि रात को आपको सपने आ रहे हैं तो ऑब्वियसली ये मेडिसिन्स की वजह से आपको कोई साइड इफ़ेक्ट हो रहा है या फिर ये मेडिसिन्स का असर आप पे नहीं हो रहा है। तो जिन्होंने भी आपको ये मेडिसिन्स लिख के दी है, जिन्होंने भी आपको ये मेडिसिन्स प्रिस्क्राइब की है, प्लीज़ उनके साथ एक बार आप कंसल्ट कर लीजिए और पूछ लीजिए कि क्या मेरे मेडिसिन्स को चेंज करना चाहिए या नहीं। आपको जो मेडिसिन्स दी है उसमें किस कोई भी नींद की गोली नहीं है तो, और ये बेसिकली एंटी डिप्रेसेंट मेडिसिन्स है, डिप्रेशन के लिए जो यूज़ की जाती है वो ये मेडिसिन्स है। जनरली डिप्रेशन के लिए जो यूज़ की जाने वाली मेडिसिन्स होती है वो ज़्यादा सेडेटिव इफेक्ट वाली नहीं होती, उससे ज़्यादा नींद वगैरह नहीं आती। लेकिन जो एंग्जाइटी के लिए जो मेडिसिन्स दी जाती है उससे उसमें ऑलरेडी इस तरह का क्वालिटी होता है कि उससे नींद भी आ जाती है। तो आपका जो मेडिसिन है उसमें से कोई आपको रिप्लेस करनी होगी जिससे आपको नींद भी सही आ जाए। ओके, लेकिन ये सिर्फ आपके जो कंसल्टेंट फिजिशियन है जो आपको अटेंड कर रहे हैं, जिन्होंने आपको ये दवाई प्रिस्क्राइब की है, सिर्फ वो ही आपको सजेस्ट कर सकेंगे।
न्यूटन बाबा ने क्वेश्चन पूछा है 7:39 पीएम को, मैम सीटाफिल से ऑयल नहीं आएगा ना? नहीं आएगा। Gaurav Kumar, okay I have already answered your question. Ashish Singh ने 7:53 पीएम को क्वेश्चन पूछा है, मैंने शॉर्ट टर्म लिया था दो इयर्स पहले, टैबलेट से प्रॉब्लम है, my age 29 male, I have taken it only for 15 days for premature ejaculation problem. कौन सी टैबलेट के बारे में बात कर रहे हो ये आपने नहीं मेंशन किया। बिग डैडी ने क्वेश्चन पूछा है 7:53 पीएम को, मैम मेरे फेस बहुत ऑयली है, प्लीज़ कुछ मेडिसिन बताओ एंड स्किन भी ऑयली है। बिग डैडी अगर आपके यहाँ फेस ऑयली है तो सीटाफिल फेस वॉश यूज़ कर दीजिए, ऐसा कोई भी फेस वॉश जिसके अंदर सैलिसाइलिक एसिड है वो फेस वॉश आप यूज़ कर दीजिए, उससे आपकी स्किन का ऑयलीनेस कम हो जाएगा। 9:30 हो गए तो लास्ट टू क्वेश्चंस मैं लेने वाली हूँ, already half an hour is done. Suvam Roy ने क्वेश्चन पूछा है, फर्स्ट ऑयलिंग क्वेश्चन पूछा है 8:14 पीएम को, फर्स्ट ऑयलिंग किया then one hour after shampoo किया, शैम्पू करने के बाद कंडीशनर यूज़ करेंगे क्या? अगर करेंगे तो आ, तो कर, रोज करना पड़ेगा ma'am, please tell me. Suvam Roy ji, अगर आपका आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई है तो ही आपके आपको आपके बालों में कंडीशनर यूज़ करना है। अगर आपके बाल नॉर्मल टू ऑयली अगर आपका स्कैल्प है तो आपको कंडीशनर यूज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है। आ, रीत राइजादा ने क्वेश्चन पूछा है 8:15 पीएम को, हेलो मैम, लिवर एनलार्ज है and GERD grade B, what to do for relief and let me know how and how to eat and sinusitis. Okay Reet ji, अगर आपको GERD है और लिवर एनलार्ज भी हो गया है तो आपको शायद फैटी लिवर है, तो वो आप uh, तो उसके लिए आप टेस्टिंग ओके उसको कैसे ठीक करें, तो उसको ठीक करने के लिए ऑब्वियसली डाइट पे ज़्यादा फोकस रखना है। जनरली जो GERD और इस तरह का लिवर एनलार्ज हो गया होता है उसके लिए हम लोग लिव 52 के सप्लीमेंट स्टार्ट करते हैं। अगर आपको कोई गॉल ब्लैडर का इशू है तो उस हिसाब से हम लोग मेडिसिन स्टार्ट करते हैं। GERD का के लिए तो हम लोग एंटासिड्स यूज़ करते हैं, साथ ही probiotic supplements, vitamin B twelve के सप्लीमेंट्स देते हैं। तो ये एक मेडिकल मैनेजमेंट हो गया, लेकिन इसका जो प्राइमरी ट्रीटमेंट जो होता है GERD का वो है कि आपका डाइट। अभी अगर आप डाइट सही रखोगे तो आपको GERD और आपके लिवर में भी फायदा करेगा। सबसे पहले तो आपको स्मोकिंग और ड्रिंकिंग बंद करना है। किसी भी तरह के टोबैको रिलेटेड जो भी आ, ये है you know products है वो आपको बंद कर देने हैं, जैसे कि पान मसाला वगैरह। डाइट में आपको ज़्यादा स्पाइसी चीज़ें तो कम्प्लीटली बंद ही कर देनी है। इसके साथ साथ आपको डीप फ्राइड ऑयली चीज़ें, ये सब चीज़ें जैसे फरसान वगैरह होता है, इसको आपको कम्प्लीटली बंद करना है। अब ये जो अगर आप डाइट फॉलो करोगे तो इससे आपको दो फायदे होंगे, ये आपके लिवर के लिए भी हेल्पफुल है और साथ ही आपके GERD के लिए भी हेल्पफुल करेगा। क्योंकि अगर आप कोई बहुत ज़्यादा तीखी तीखी तो ठीक है, लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा ऑयली चीज़ें, तेल वाली चीज़ें, डीप फ्राइड चीज़ें, बहुत हाई हाई फैट कंटेंट वाली जो चीज़ें लेते हो, एक तो वो पचने में हल्की नहीं होती, पचने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है।
इसलिए आपको GERD में भी परेशानी होती है और साथ में आपके लिवर के लिए भी वो हार्मफुल है। तो इसलिए just that will be very helpful. तो इसलिए follow a low calorie low oil diet और पानी ज़्यादा लीजिए, फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स लीजिए, तो इससे आपको फ़ायदा हो जाएगा। और अगर आप GERD की मेडिसिन ले रहे हो तो उसको आप कंटिन्यू रखिए। अगर आपका लिवर एनलार्ज्ड है तो क्यों एनलार्ज्ड है, is it alcoholic fatty liver या फिर नॉन अल्कोहलिक फैटी लिवर, उसके हिसाब से ट्रीटमेंट डिसाइड किया जाता है। अगर अल्कोहलिक है तो फोलिक एसिड के सप्लीमेंट्स देते हैं एंड अगर नॉर्मल फैटी लिवर है तो उसमें विटामिन ई के सप्लीमेंट्स बहुत हेल्पफुल होते हैं। ओके, आज के live clinic को हुए हैं 27 मिनट्स और सॉरी 30 मिनट्स और 30 मिनट्स में मैंने कवर किए हैं 19 क्वेश्चंस। अभी लास्ट एक क्वेश्चन ले लेती हूँ। एक मिनट, ओके रीत राइजा, ओके रीत ने ये भी क्वेश्चन पूछा है, हेलो मैम, मेरी मम्मी को नी में स्वेलिंग है एंड बहुत पेन है, arthritis in report kindly suggest. Okay Reet ji, अगर आपकी मदर को नीज में स्वेलिंग है एंड आर्थराइटिस है तो really sorry to hear that, it is extremely painful condition. लेकिन आपकी मदर की आपने एज नहीं कही, तो जनरली जो आर्थराइटिस की ट्रीटमेंट होती है उसमें हम लोग सबसे पहले तो पेन किलर्स देने ही पड़ते हैं क्योंकि उससे ही पेन रिलीफ होता है। दूसरे कुछ ऐसे कैप्सेन वाले क्रीम्स आते हैं या ऐसे जिसे हम लोग कहते हैं ना रूबी फैशन डालते हैं, जो मलम आते हैं जैसे बोलिनी वगैरह जेल होती है, तो उसको अगर आप जॉइंट पे लगाते हो तो उससे पेन रिलीफ और स्वेलिंग रिलीफ भी हो जाता है। इसके साथ साथ हम लोग जनरली एनसेड्स यानी कि non steroidal anti inflammatory drugs जैसे कि ब्रूफेन वगैरह देते हैं, तो उससे भी काफ़ी हद तक फ़ायदा होता है। एक स्पेसिफिक मेडिसिन आते हैं जिसको हम लोग कहते हैं disease modifying anti rheumatic drugs. इसमें फॉर एग्जांपल जैसे मीथोट्रेक्सेट करके आता है। अभी ये जो मेडिसिन है ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग मेडिसिन है और उसको लेने का भी एक अलग तरीका रहता है, लेकिन इससे काफ़ी आर्थराइटिस के पेशेंट्स में फ़ायदा देखा जाता है। सेकंड uh, एक बहुत इंटरेस्टिंग मेडिसिन आए हैं आर्थराइटिस के लिए, ये प्लीज़ आप ज़रा चेकआउट कीजिए आपके नज़दीकी कोई हॉस्पिटल में या फिजिशियन के साथ एक बार आप डिस्कस कीजिए। ये मेडिसिन को कहा जाता है बायोलॉजिक रिस्पॉन्स मॉडिफायर्स। तो ये एक तरह के स्पेशल ऐसे जेनेटिकली मॉडिफाइड मेडिसिन होते हैं जो आर्थराइटिस जो प्रोटीन की वजह से होता है उसको कम्प्लीटली इनहिबिट करते हैं और उससे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिल रहे हैं। उसके एग्जाम्पल्स मैं आपको बताती हूँ। इटानरसेप्ट इटा इटानरसेप्ट इटानरसेप्ट करके एक मेडिसिन आती है, वो मिलती है मार्केट में। उसके साथ साथ इन्फ्लिक्सिमैब करके भी टैबलेट एक आती है, वो भी आ, बहुत इफेक्टिव है आर्थराइटिस के लिए। और साथ ही इंटरलुकिन वन एंड इंटरलुकिन सिक्स के इंजेक्शंस मिलते हैं। अगर आपकी मदर वो ले सकती है तो उससे बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, लेकिन जनरली इंटरलुकिन के जो इंजेक्शंस वगैरह होते हैं वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, तो कुछ लोग उसको अवॉइड करते हैं। And last but not the least joint replacement surgery या जॉइंट सर्जरीज की जाती है, तो उसको आप ट्राई कर सकते हैं। एंड अगर बहुत ही ज़्यादा एक्यूट पेन है, अभी कोरोना वायरस के चलते अगर उनके जॉइंट का ट्रीटमेंट करना है तो उनको non steroidal anti inflammatory medicine के साथ साथ एक शॉर्ट कोर्स ऑफ कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स भी किया जाएगा, आ, कर सकते हैं, जिससे उनका जो पेन है वो काफ़ी हद तक रिलीफ हो जाएगा। But all these things requires lot of investigations and blood test and blood checkup and all those things. तो ऑलरेडी uh, इतना मतलब कम टाइम है, so I won't be able to elaborate more. एक ब्रीफली मैंने आपको ट्रीटमेंट बता दिया है, लेकिन फिलहाल आपकी आप आप ये क्वेश्चन फिर से कल पोस्ट कीजिए और आपकी मदर की क्या एज है वो मुझे थोड़ा सा स्पेसिफाई कीजिए। Just one last question, Shubham Sharma ने क्वेश्चन पूछा है 8:42 पीएम को, ma'am my cousin is going through seizures and doctor prescribed Gardenal 60, so it is a barbiturate class 1, want to know how it works. Okay, this will be the last question. Shubham Sharma ji, आपके कजन को सीजर्स हो रहे हैं इसलिए उन्होंने उनको गार्डेनल प्रिस्क्राइब किया है। अब गार्डेनल जो है ये बेसिकली एक फिनोबार्बिटोन है या बार्बिचुरेट जो हम लोग कहते हैं वो है। अब ये किस तरह से काम करता है, जनरली अगर किसी को सीजर्स आते हैं या आकड़ी आती है या फिट आती है या मिर्गी का दौरा होता है तो उस वक्त जो ब्रेन में जो एक्टिविटी होती है, जो न्यूरोनल फायरिंग होती है, वो बहुत ही हाइपर एक्टिविटी हो जाती है। बहुत फटाफट ब्रेन में इम्पल्सेस शॉर्ट सर्किट होते हैं, जिसकी वजह से सीजर्स या मिर्गी का दौरा आता है। तो जब हम गार्डेनल मेडिसिन देते हैं तो सीएनएस एक्टिविटी या ब्रेन की जो एक्टिविटी है वो स्लो डाउन हो जाती है और नॉर्मलाइज हो जाती है। ये उसका एक्शन है। ओके, तो Gardenal of course is the right medicine and it is very perfect medicine और उससे बहुत अच्छा फायदा होगा। Ask him to take it and उससे उनको सीजर्स भी काफ़ी कंट्रोल हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, आज के live clinic को मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। आज के live clinic को हुए हैं 32 मिनट्स। 32 मिनट्स में मैंने कवर किए हैं 20 क्वेश्चंस, 20 क्वेश्चंस आज कवर किए हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको ये फ्री live clinic से महत्वपूर्ण और अच्छी अच्छी जानकारी मिल रही है तो इस live clinic को लाइक करते जाइए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में ये इन्फॉर्मेशन फैलाइए कि यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट एक live clinic हो रहा है, जहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट आप डॉक्टर से आपके मेडिकल और हेल्थ रिलेटेड क्वेश्चंस के आंसर्स पा सकते हो, उनसे क्वेश्चंस पूछ सकते हो। ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप ग्रुप्स में आप ये जानकारी फैलाइए। ये लिंक आपको आपके फ्रेंड्स के व्हाट्सएप ग्रुप, आपके ऑफिस के WhatsApp group, family WhatsApp group पर ये लिंक आप शेयर कीजिए ताकि बहुत सारे लोगों को ये जानकारी मिले और आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स ये फ़ायदा उठा सके। तो चलिए फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि तुरंत आपको नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं live clinic स्टार्ट करूँ तो। तो चलिए अगले live clinic में यानी कल रात ठीक 9 बजे आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए stay fit, stay healthy and don't forget to stay awesome. Bye.